हेलो फ्रेंड्स, आज आप लोगों को दिखाने वाले हैं royal enfield का जो classic 350 आता है उसका रेयर वाला tyre दिखाने वाले हैं। तो हम तीन चार कंपनी का tyre दिखाएंगे, तो आपके बाइक के लिए कौन सा बेस्ट रहेगा royal enfield के लिए, तो कौन सा tyre बेस्ट होगा और कैसा मॉडल होगा, कैसा ग्रिप होगा tyre का, और कितने साल का वारंटी आएगा tyre में, और क्या प्राइस में होगा कौन सा tyre, और कौन सा tyre आपके गाड़ी के लिए बेस्ट रहेगा और कैसा पैटर्न रहेगा, सब डिटेल्स में बताने वाले हैं। तो अगर आपको जानना है कि आपके बाइक के royal enfield 350 classic में आपको कौन सा tyre बेस्ट रहेगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, तो सब डिटेल्स में बताने वाले हैं। तो मेरे चैनल में अगर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हम tyre से रिलेटेड जो भी वीडियो बनाते हैं तो आप तक पहुंच जाएगा। हम इस चैनल में छोटे बड़े सभी गाड़ियों के tyre से रिलेटेड जानकारी देते रहते हैं। आपको अगर कोई tyre से रिलेटेड कोई जानकारी लेना है तो मेरे वीडियो में कमेंट कीजिए, आपको, आपको जवाब दिया जाएगा जो सही होगा, क्योंकि मेरा 10 साल का एक्सपीरियंस है tyre के बारे में, जो सही होगा हम वो आपको बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से आप लोगों को दिखा देते हैं royal enfield 350 classic का रेयर वाला tyre. देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास तीन कंपनी का tyre है royal enfield classic 350 के लिए। एक ये टीवीएस का tyre है, एक ये एमआरएफ का tyre है और ये एक सीएट का tyre है। और तीनों tyre का आपको एक एक करके रिव्यू करके दिखाते हैं और कौन सा tyre आपके बाइक के लिए बेस्ट रहेगा और कैसा पैटर्न है और कैसा मतलब क्या मॉडल के नाम से आता है, कौन सा कंपनी में आता है और कैसा ग्रिप होगा, सब बताने वाले हैं tyre के बारे में। तो एक एक करके सब बता देते हैं आपको tyre के बारे में। तो सबसे पहले आपको एमआरएफ के बारे में बता देते हैं। तो टीवीएस को रख देते हैं इधर साइड में। तो एमआरएफ का ये tyre है, देख सकते हैं आप लोग, देख सकते हैं आप लोग एमआरएफ का यहाँ पे लोगो दिया हुआ है एमआरएफ। और इसका मॉडल नेम आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे होगा मॉडल नेम। मॉडल नेम यहाँ पे देख सकते हैं नाइलो ग्रिप जेपर, नाइलो ग्रिप जेपर क्यू के नाम से आता है ये tyre. और एमआरएफ कंपनी के अंदर में ये tyre आता है, दोनों टायर ट्यूब दोनों साथ। और सब, सबसे पहले तो आपको इसका साइज़ दिखा देते हैं कि आपके royal enfield 350 में कौन सा साइज का लगता है tyre. यहाँ देख सकते हैं आप, 110 90 18 61 पी नायलॉन लिखा हुआ है। और आप लोग देख सकते हैं tyre किस तरह से है। और उसमें रो, रोटेशन एरो भी दिया हुआ है, यहाँ देख सकते हैं आप लोग। यहाँ यह रेयर का tyre है, पीछे वाला tyre है तो रेयर लिखा हुआ है, रोटेशन एरो दिया हुआ है। जब भी tyre को फिट करवाना है तो ये एरो देख के फिट करवाना है। और इसका आपको पैटर्न दिखा देते हैं, कुछ इस तरह से है इसका पैटर्न।
सेम पैटर्न जो है ना, आप अगर royal enfield का 350 क्लासिक लेते हैं न्यू, तो आपको यही tyre लगा हुआ आएगा एमआरएफ का ही। इंडिया का सबसे हेवी tyre है एमआरएफ का, क्योंकि bullet थोड़ा वज़नदार गाड़ी होता है, भारी गाड़ी होता है, तो उसमें मजबूत tyre लगाना ही बेस्ट रहेगा। तो एमआरएफ तो आप लोगों को दिखा दिए, अब दिखा देते हैं आप लोगों को सीएट। तो सबसे पहले इसका साइज़ दिखा देते हैं सीएट का tyre का। यहाँ देख सकते हैं सेम साइज़ है, एक सौ दस नब्बे अठारह इकसठ पी नायलॉन लिखा हुआ है, इसमें भी रोटेशन एरो दिया हुआ है। उसके बाद इसका मॉडल नेम दिखा देते हैं, सीएट कंपनी के अंदर में आता है ये tyre. यहाँ देख सकते हैं आप लोग सीएट का लोगो भी दिया हुआ है, यहाँ पे सीएट का लोगो है। उसके बाद इसका मॉडल नेम आप लोगों को दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग ग्रिप, ग्रिप एक्सल के नाम से आता है ये tyre, grip axle, grip axle के नाम से आता है सीएट कंपनी के अंदर में। और टायर ट्यूब दोनों सेट आता है इसका भी, सीएट का ट्यूब के साथ आता है, सील पैक किया हुआ है इसमें भी। तो इसका आपको पैटर्न दिखा देते हैं, कुछ इस तरह से है इसका पैटर्न, पूरा हैवी गोटी में है, मोटी गुड्डी में, जिससे कि आप अगर अपना बाइक में ऑफ राइडिंग करते हैं तो आपको ये tyre लगाने से बेस्ट रहेगा। ये tyre में आपको स्लिप व्लिप नहीं करेगा, जैसे कच्ची रास्ता में या पहाड़ी पहाड़ी इलाका में अगर चलाते हैं आप, ख़राब रास्ता में आपको ये tyre अच्छा परफॉर्मेंस देगा ये tyre. उसके बाद आपको टीवीएस का tyre दिखा देते हैं कम रेंज में। तो टीवीएस का भी सबसे पहले साइज़ दिखा देते हैं। यहाँ देख सकते हैं आप लोग सेम साइज है, एक सौ दस, एक सौ दस नब्बे अठारह एम सी मतलब कि मोटरसाइकिल इकसठ पी। और उसके बाद टीवीएस का लोगो दिखा देते हैं, यहाँ पे टीवीएस का लोगो दिया हुआ है, टीवीएस वेयर ग्रिप के नाम से आता है ये tyre. और इसमें भी यहाँ पे tubeless लिखा हुआ है, क्योंकि ये tyre tubeless है। वो दोनों tyre जो आपको दिखा है एम आर एफ और सीएट का, वो ट्यूब वाला tyre था, ये tubeless tyre है। इसमें भी आपको यही tyre सेम आपको ट्यूब वाला भी मिल जाएगा, लेकिन ये मेरे पास अभी अवेलेबल tubeless था तो हम tubeless को दिखा रहे हैं। सेम पैटर्न में ट्यूब वाला भी मिल जाएगा। तो इसका मॉडल नेम आपको दिखा देते हैं। मॉडल नेम यहाँ पे लिखा हुआ है इस स्पोर्टर्क, स्पोर्टर्क जेड आर के नाम से आता है ये tyre टीवीएस कंपनी के अंदर में। और इसका पैटर्न देख सकते हैं आप लोग, कुछ इस तरह से है, बहुत ही अच्छा खूबसूरत पैटर्न में आता है ये टीवीएस का tyre.
गाड़ी को अच्छा लुक देता है ये भी tyre. तो ये तीनों tyre को, tyre का आपको सबसे पहले वारंटी दे, <clears throat> बता देते हैं। तो वारंटी जो है इसमें आपको एम आर एफ में पाँच साल का फूलने का गारंटी मिलेगा, मतलब फाइव ईयर का मैन्युफैक्चरिंग वारंटी मिलेगा। पाँच साल के अंदर में tyre आपका कहीं से फूल फाल जाता है तो tyre आपको कंपनी चेंज करके देगा। उसके बाद ये सी एट का tyre है, तो सी एट का tyre में आपको सी एट का tyre में आपको डबल वारंटी मिलने वाला है। थ्री ईयर का अनकंडीशनल वारंटी मिलेगा और सिक्स ईयर का मैन्युफैक्चरिंग वारंटी मिलेगा। यानी कि तीन साल के अंदर में tyre आपका कहीं से कट फट लग जाता है तो tyre आपको कंपनी चेंज कर देगा। बाकी थ्री ईयर के अंदर में अगर आपका tyre कहीं से कट फट जाता है तो tyre आपको कंपनी चेंज कर देगा। बाकी सिक्स ईयर के अंदर में आपका tyre कहीं से फूल जाता है, बबल्स निकल जाता है तो tyre आपको कंपनी चेंज करके देगा। और एक और एक एक्स्ट्रा वारंटी है जो कि सिक्स मंथ का रहता है, एक्सीडेंटल वारंटी, मतलब कि सिक्स मंथ के अंदर कहीं से आपका tyre कट फट जाता है एक्सीडेंट एक्सीडेंट के द्वारा या कहीं कोई कोई दुर्घटना के द्वारा अगर tyre आपका कहीं से फट उठ जाता है तो tyre आपको company free of cost tyre change करके देगी, एक भी रुपया आपको पे करना नहीं पड़ेगा सी एट में। और उसके बाद टी वी एस के बारे में बता देते हैं इसका भी वारंटी। तो टी वी एस में भी आपको मिल जाता है थ्री ईयर का अनकंडीशनल वारंटी और फाइव ईयर का मैन्युफैक्चरिंग वारंटी, सेम सी एट के जैसा ही वारंटी है। और लाइफ की बात कर लेते हैं तो ये तीनों में, ये तीनों tyre में आपको सबसे ज़्यादा लाइफ कौन सा tyre देने वाला है आपको भी बता रहा है। तीनों tyre में सबसे ज़्यादा लाइफ देने वाला आपको एम आर एफ का tyre ही होगा, क्योंकि ये सबसे, ये तीनों tyre के अंदर में सबसे बेस्ट अगर पहला नंबर पे आता है तो ये एम आर एफ का tyre आता है, क्योंकि ये ये tyre जो आपको सबसे पहले कि मजबूती में नंबर वन है एम आर एफ का tyre है। उसके बाद इसमें आपको मोटी गुड्डी नहीं है जिससे कि आपका आ, मोटी
हाँ तो फ्रेंड्स ये tyre जो है आपका मोटा गुट्टी में है तो इसमें जो है ना आपको कांटी उटी ज़्यादा फंसने का चांसेस रहता है। तो आप अगर हाईवे में गाड़ी अगर आपका ज़्यादा चलता है तो आप गाड़ी में ये tyre लगवाएँ सबसे बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये एम आर एफ का tyre है और रोड पे घिसता भी कम है और इसका पैटर्न कुछ अलग तरीका से है, तो इसमें कांटी उटी फंसने का चांसेस कम रहता है। तो हम कहेंगे कि सबसे पहले अगर आप अपना बाइक में अगर आपका बाइक अगर लॉन्ग चलता है, लॉन्ग रूट में चलता है, ज़्यादा चलता है, तो सबसे पहले आप एम आर एफ लगवाइए। उसके बाद अगर आपका बाइक अगर ऑफ रोडिंग करते हैं आप अपने बाइक से कच्ची रास्ता पे ज़्यादा चलता है गाड़ी, तो आप ये tyre लगवा सकते हैं, तो उसके लिए बेस्ट रहेगा। ये tyre लगाने से क्या होगा कि आपका बाइक में ग्रिप ज़्यादा मिलेगा, उसके बाद आपको tyre फिसलने का आपको दिक्कत नहीं होगा। जैसे tyre फिसलता है गाड़ी में, बाइक में आपका tyre फिसलेगा नहीं, ये tyre स्लिप नहीं करेगा आपके बाइक में। तो दूसरे नंबर पे ये tyre लगवा सकते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पे ये टी वी एस का tyre आता है। ये टी वी एस का tyre जो है, जैसे आपका गाड़ी अगर कम चलता है, बाइक आपका कम चलता है, हल्का फुल्का चलाते हैं आप बाइक, उतना लॉन्ग रूट जाना नहीं होता है, तो आप ये टी वी एस का tyre लगा सकते हैं, क्योंकि कम बजट में टी वी एस का tyre सही है। तो तीनों का सबसे पहले हम रेट बता देते हैं, तीनों का रेट सब चीज़ तो आपको बता ही दिए। तो ये जो है mrftyre जो है आपको मार्केट में पच्चीस सौ से छब्बीस सौ के बीच में मिल जाएगा। उसके बाद ये सी एट का tyre है, मार्केट में चौबीस सौ से पच्चीस सौ के बीच में मिल जाएगा। उसके बाद ये टी वी एस का tyre है, ये tyre आपको उन्नीस से इक्कीस सौ के बीच में मिल जाएगा मार्केट में। ट्यूब वाला लीजिएगा तो सौ पचास आगे पीछे हो सकता है। और उसके बाद ये दोनों जो tyre दिखाएँ आपको, सी एट का और एम आर एफ का, इसका जो रेट बताएँ तो ये सब में भी आपको सौ पचास का आगे पीछे हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम वही रेट में मिल जाता है मार्केट में। मेरे यहाँ तो वही रेट है, बाकी और जगह पे हो सकता है सौ पचास आगे पीछे हो, लेकिन tyre अगर नंबर वन पे है तो एम आर एफ है, उसके बाद दूसरे नंबर पे सी एट, तीसरे नंबर पे टी वी एस। तो अपने हिसाब से आप tyre परचेस कर लीजिएगा, अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा कि कौन सा अपने बाइक में tyre लगवाना है। तो तीनों में से कोई एक tyre लगवा लेना है आपको अपने बाइक में। तो तीनों tyre के बारे में तो आप लोगों को बता दिए। वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक, एक लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।